Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे FanCode ECS T ten Stockholm के आज के दिन की दूसरे सेमीफाइनल मैच की, जो कि मैच होगा यहाँ से ALZ VS HAM C F versus Hammarby के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक कर सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। Pitch Report देख लेते हैं एक बार और लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं एक बार के कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, तो इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर की जाएंगी। इसके साथ साथ आपको मिलेंगे ऐसे पौंडीचेरी टी टेन के, के वीडियोज़ मिल जाएंगे। इसके साथ साथ बहुत सारी नई टूर्नामेंट भी शुरू हो रही है, सारे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो यूट्यूब चैनल को आपको सबसे पहले सब्सक्राइब कर लेना है और यहाँ से टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ से फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको टेलीग्राम में मिलेगी। तो टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी लिंक अटैच किया हुआ है। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाके आप सर्च भी कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा, जहां से आपको यहां से 1880 के आसपास सब्सक्राइबर दिखेंगे। तो उसी चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना है। तो बात करें इस मैच की, तो ये मैच दोपहर में दो बजकर तीस मिनट पर नॉसबॉक क्रिकेट ग्राउंड स्टॉकहोम स्वीडन में खेला जाएगा। Pitch Report यहाँ से न्यूट्रल और बैलेंस है, लेकिन यहाँ से बॉलर्स को काफ़ी अच्छी हेल्प मिल रही है, तो बॉलर्स के ऊपर थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करते हुए हम लोग टीम बनाएंगे। बाकी एवरेज स्कोर की बात करें तो 80 से 110 रन के आसपास स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है। लेकिन याद रहे कि आज की दो जो टीम है वो, वो दोनों ही यहाँ से तगड़ी टीम है, तो आज एक बड़ा स्कोर आपको देखने को मिल सकता है। इवन I think कि शायद यहाँ से 130 प्लस भी देखने को मिल सकता है स्कोर। तो चलिए देख लेते हैं, दोनों टीम पर नजर कर लेते हैं। तो यहाँ से आल्बी जाल्बी तो यहाँ से तगड़ा फॉर्म में चल रही है, अभी तक 9 मैच यहाँ से बिना बिना हारे यहाँ से नौ, नौ मैच लगातार जीत के आ रही है। इस्माइल जिया और यहाँ से समीउल्लाह खलील दोनों ने लास्ट मैच के अंदर ओपनिंग किया, लेकिन दोनों का ही परफॉर्मेंस इतना कुछ खास नहीं है। ऐसे इस्माइल जिया की बात करूँ तो उन्होंने पिछले कुछ मैच के अंदर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया हुआ है, तो इनको तो एज अ प्लेयर आप ट्राई कर सकते हो यहाँ से, क्योंकि ओपनिंग में बंदा अच्छा कर सकता है, तो यहाँ से इस्माइल जिया को ट्राई कर सकते हैं। लेकिन समीउल्लाह खलील थोड़े से डाउटफुल प्लेयर है, हालांकि इससे पहले उन्होंने 2 विकेट निकाले थे 17 रन किए थे बैटिंग से, तो ये टाइप का भी प्लेयर परफॉर्मेंस दे सकते हैं। लेकिन अभी के लिए मैं स्मॉल लीग के लिए थोड़ा सा सजेस्ट ना करूँ शायद। बाकी जबीउल्लाह नियाजी ओके, ये तो लास्ट मैच खेले नहीं थे, अगर खेले तो भी इनको लेने का कोई मतलब बनता नहीं है। आजम खलील वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, इवन कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप की सिटी चॉइस यहाँ से आजम खलील ही रहने वाले, तो इनको तो एज अ प्लेयर लेके जाना ही जाएंगे यहाँ से। शाहिद अली एक अच्छे बैट्समैन है, लेकिन बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे, हालांकि ये वैसे बेसिकली ओपनिंग में खेलते हैं, तो हो सकता है अगले मैच के अंदर वापस इनको ओपनिंग में भेजा जा सकता है, तो ये कुछ हो सकता है। देखिए I think शायद मुझे लगता है तब तक यहाँ से नब्बे परसेंटेज मैं मेरी प्रेडिक्शन के हिसाब से ये बंदा ओपनिंग करना चाहिए अगली मैच के अंदर।
तो इनके लिए थोड़ा सा यहाँ से लास्ट में चर्चा करते हैं। बाकी ताज कुरैशी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, हर एक मैच के अंदर दो ओवर्स पूरी करवा रहे हैं, प्लस बैटिंग से भी यहाँ से अच्छा स्कोर कर रहे हैं, तो इनको ट्राई कर सकते हो। देखो पिछले कुछ मैचेस के अंदर उनको विकेट नहीं मिले, यहाँ से चार मैच के अंदर लगातार विकेट नहीं मिले, इससे पहले भी उनको एक मैच के अंदर विकेट नहीं मिले, तो बैट बॉलिंग से इतने इफेक्टेड अभी तक के लिए है या नहीं, लेकिन पिछले दो मैच के अंदर यहाँ से बैटिंग से तगड़ा परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तो उस हिसाब से आप इनको ट्राई कर सकते हो। जिया आलोजाई एज अ प्लेयर तो इंपॉर्टेंट है, इवन थोड़ा सा रिस्क अफोर्ड कर सकते हो, तो इनको कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के तौर पर आप ट्राई कर सकते हो। प्लेयर्स काफ़ी तगड़ा है, यहाँ से कभी भी यहाँ से टी टेन वगैरह में भी यहाँ से साठ सत्तर रन भी मार के दे सकता है आपको, तो यहाँ से जी आलोजाई को ट्राई कर सकते हो। देखो यहाँ से अगर <clears throat> छठे नंबर पर मेंशन किया है, लेकिन अगर यहाँ से पंद्रह पंद्रहवीं या सोलहवीं ओवर पर विकेट गिरती है तो यहाँ से उस लेवल पर ये बंदा ऊपर भी बैटिंग कर सकता है, क्योंकि तगड़ा परफॉर्मेंस दे सकता है कभी भी। जी आल हो जाए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। इवन मैंने पहले ही बताया, उस हिसाब से आप उनको कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहो तो भी कर सकते हो। बाकी Mohammad Zeeshan okay okay pick रहेंगे, इनको ट्राई करना यानी कि रिस्क लेना है। बाकी Qudratulla Mir Afzal very important pick रहेंगे, बैटिंग से बॉलिंग से परफॉर्मेंस दे सकते हैं। यहाँ से ग्यारह रन किए, यहाँ से विकेट निकाली, लास्ट मैच के अंदर दो विकेट निकाली, इससे पहले भी दो मैच के अंदर एक एक विकेट निकाल चुका है। और वैसे भी ये बंदा कभी भी अगर बैटिंग करने का भी मौका मिल गया तो अच्छा परफॉर्मेंस भी दे सकता है, इवन यहाँ से बॉलिंग से भी आपको तगड़ा परफॉर्मेंस दे सकता है। तो ऐसा कुदरतुल्ला मीर अफजल तो डेफिनेटली आपकी टीम के अंदर रहने चाहिए। फारिस तारिक को लेने का कोई मतलब बनता नहीं है, यहाँ से उस्मान जब्बार भी ओके ओके पिक रहेंगे। लेमार मोमाड को जरूर ट्राई करेगा, क्योंकि ये बंदा जो यहाँ से डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करता है, पहले मैच के अंदर दो विकेट निकाले थी, हालांकि पिछले दो, दो मैच के अंदर विकेट्स नहीं मिली, लेकिन यहाँ से लेमार मोमाड को एज अ प्लेयर जरूर ट्राई करेगा। अभी देखो यहाँ से मैंने मेंशन की हुई है नौ मैचेस, लेकिन यहाँ से आपके पास जो रिकॉर्ड है हमारे पास अवेलेबल है ये वो यहाँ से सात मैच के ही मैंने मेंशन किए हुए, दो मैच के यहाँ से इनके जो रिकॉर्ड से मैंने ऐड किए हुए नहीं हैं, तो ये थोड़ा सा ध्यान में रख के चलिएगा। बाकी टीम जो है इस रिकॉर्ड के हिसाब से हम लोग बनाने वाले हैं। बाकी बेंच से अगर कोई भी खेलता है तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा। दो बंदे इंपॉर्टेंट है, यहाँ से राहिल खान और यहाँ से दाऊद जाहिद, ये दोनों प्लेयर अगर खेलते हैं तो इनको डेफिनेटली आपकी टीम के अंदर होना चाहिए। बात करते हैं यहाँ से टीम <clears throat> हमार बी की, तो इनका भी सेम है, यहाँ से दो मैच के यहाँ से रिकॉर्ड्स ऐड किए हुए नहीं है। यहाँ से खालिद महमूद और लास्ट मैच में फरहान अली, इन दोनों ने ओपनिंग किया। फरहान अली ठीक ठाक परफॉर्मेंस दे रहे हैं, इक्कीस और उन्नीस दो बार अच्छा परफॉर्मेंस किया हुआ है। बाकी खालिद महमूद तो एज अ प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगे, बैटिंग से बॉलिंग से दोनों ही से ऐसे अच्छा एडवांटेज दे रहे हैं, तो खालिद महमूद को एज अ प्लेयर जरूर लेके जाएंगे। आजम मोहम्मद वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे, इवन कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहने वाली है। अभी देखो दोनों ही टीम के पास यहाँ से आजम है, उनके पास खलील है, आजम खलील, तो यहाँ से इनके पास आजम मोहम्मद है, और हमारे पास दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों को ही हम लोग कैप्टन या वाइस कैप्टन करके जाएंगे। अरशद अली वैसे प्लेयर्स काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन पिछले कुछ मैचेस के अंदर इतना कोई खास परफॉर्मेंस रहा नहीं, तो इनको शायद मैं सजेस्ट ना करूँ। बाकी इमरानुल्लाह को भी सजेस्ट नहीं करेंगे यहाँ से, इनका भी कोई खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है।
आफ्ताब अहमद की बात करो तो एक बार, दो बार उन्होंने दो विकेट्स निकाले हुए, लेकिन पिछली तीन मैच के अंदर विकेट नहीं मिली, तो अभी के लिए ये भी थोड़े से डाउटफुल प्लेयर रहेंगे। तो यहाँ से इन तीनों प्लेयर्स को तो शायद मैं पिक ना करूँ। बाकी यहाँ से Mohammad Munir very important pick रहेंगे। लास्ट मैच के अंदर तीन विकेट निकाले, इससे पहले एक विकेट निकाली थी, इससे पहले दो मैच में लगातार विकेट निकाली, यहाँ से उनतीस रन किए एज अ प्लेयर, तो यहाँ से जरूर लेके जाएंगे मुनीर को। बाकी सैयद फैजान को मैं बिल्कुल सजेस्ट नहीं करता। यहाँ से उमेद जावेद को as a player differential way में ट्राई करना चाहो तो कर सकते हैं, क्योंकि इनका कैसा है ना, लॉजिक दे सकते हैं, यहाँ से विकेट नहीं मिली फिर विकेट मिली, नहीं मिली फिर मिली, यहाँ से विकेट नहीं मिली तो अगली मैच में हो सकता है यहाँ से एक आधी विकेट चटका सकते हैं। तो ये लॉजिकली है, लेकिन आप ट्राई करना चाहो तो ऐसे उमेद जावेद को ट्राई कर सकते हो। बाकी यहाँ से असदुल्ला जावेद या फिर जावेद अहमद को लेने का कोई खास मतलब बनता नहीं है। बात करें इसके बेंच की, तो इनके बेंच में बहुत अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं। यहाँ से अब्दुल हकीम खेलते हैं तो as a player important, even captain vice captainship की चॉइस रहेगी यहाँ से अब्दुल हकीम, इनको ट्राई करेंगे। बाकी यहाँ से क्यू रशीद यानी काजी रशीद एक अच्छी चॉइस है, इनको ट्राई कर सकते हो आप लोग। यहाँ से ये बंदा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से मोहम्मद हुजैफा अगर खेलते हैं तो इनको ट्राई कर सकते हो। ये कुछ प्लेयर अगर खेलते हैं तो इनको जरूर अपनी डेफिनेटली अपनी टीम के अंदर ट्राई कर सकते हो। तो चलिए अभी देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रहेगी, कौन से प्लेयर को लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जाने वाले हैं। इससे पहले ये दो प्लेयर के ऊपर भी आपको नज़र रखना है, ऐसे साजिद अहमद या फिर यहाँ से सॉरी यहाँ से शाह जेब, ये दोनों प्लेयर खेलते हैं तो ये भी डेफिनेटली आपको अच्छा खासा बेनिफिट दे सकते हैं। बाकी ये जो सारे प्लेयर्स अगर खेलेंगे तो इनमें से कोई भी खेलता है तो इनके स्टेट्स में आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा। तो चलिए देख लेते हैं हमारी टीम। तो विकेट कीपिंग सेक्शन की बात करूँ तो यहाँ से मैंने इस्माइल जिया को पिक किया हुआ है। आप अगर चाहे तो यहाँ से अरसलान अली को भी पिक कर सकते हो, लेकिन इस्माइल जिया लास्ट मैच के अंदर ओपनिंग आए थे, ऊपर से खेले थे और दोनों का ही परफॉर्मेंस तो इतना कुछ खास रहा नहीं बैटिंग से। तो आप अगर यहाँ से एस अरसलान अली के साथ जाना चाह रहे हो तो उनके साथ जाना कोई बात नहीं है, दोनों ही सेम परफॉर्मेंस से दिए हुए। बाकी मैं अभी इस्माइल जिया के साथ जाऊँगा। बैटिंग सेक्शन से यहाँ से आजम खलील, यहाँ से समीउल्लाह खलील और यहाँ से एच जावेद को मैंने पिक किया, क्योंकि यहाँ से बैटिंग सेक्शन से और कोई अच्छा ऑप्शन मिला नहीं है। हालांकि यहाँ से हकीम खेलते हैं तो डेफिनेटली हमारी टीम के अंदर रहेंगे। यहाँ से और कोई अच्छी चॉइस मिली नहीं तो यहाँ से एच जावेद को मैंने पिक किया हुआ है। <clears throat> बात करें यहाँ से ऑलराउंडर सेक्शन की तो क्यू मीर अफजल, यहाँ से आजम मोहम्मद, यहाँ से अलोजाई और यहाँ से खालिद खालिद मोहम्मद महमूद, हाँ खालिद महमूद को मैंने पिक किया। अब आपके पास चॉइस क्या है यहाँ से मुनीर, मुनीर को आपको अगर लेना है तो यहाँ से अलोजाई या फिर यहाँ से खालिद महमूद को आप लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन मेरा भरोसा इन दोनों प्लेयर के ऊपर है तो मैं यहाँ से इन दोनों को प्लेयर को लेके जाऊँगा। मुनीर को अभी के लिए मैंने ड्रॉप किया हुआ है। तो यहाँ से बॉलिंग सेक्शन की बात करो तो आफ्ताब अहमद, देखो इतना कोई खास परफॉर्मेंस तो रहा नहीं है, लेकिन और कोई ऑप्शन भी नहीं है, तो यहाँ से आफ्ताब अहमद को लेके जाएंगे। यहाँ से लेमार मोहम्मद को मैंने पिक किया और यहाँ से ताज कुरैशी हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी ऑप्शंस ठीक ठाक है, यहाँ से चौधरी वगैरह को लेने का कोई मतलब बनता नहीं, हालांकि इनको ट्राई कर सकते हो। उस्मान जब्बार को ये कभी कभी ओवर्स डालते विकेट चटका सकते हैं। अगर दाऊद जाहिर खेलते हैं तो इनको डेफिनेटली हमारी टीम के अंदर मैं लेके जाऊँगा। किन की जगह पर, यहाँ से आफ्ताब अहमद की जगह पर ही इनको मैं लेके जा सकता हूँ। तो अभी के लिए टीम कुछ इस तरह से रहेगी।
कि कैप्टन हमारे रहेंगे ऐसे आजम खलील और यहाँ से वाइस कैप्टन आजम मोहम्मद रहने वाले। आप क्या कर सकते हैं यहाँ से इनको रोटेट भी कर सकते हैं, यहाँ से आजम मोहम्मद को कैप्टन और यहाँ से खलील को वाइस कैप्टनशिप भी दे सकते हो। और अगर कुछ डिफरेंस करना चाहो तो यहाँ से अलोजाई के ऊपर डेफिनेटली आप लोग रिस्क ले सकते हो कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप का, क्योंकि बड़े मैच का बड़ा प्लेयर्स है और कभी भी ये तगड़ा परफॉर्मेंस देता हुआ नजर आ सकता है। ऐसे अलोजाई के ऊपर आप पूरा भरोसा कर सकते हो। तो अभी के लिए कुछ इस तरह से टीम रहेगी, लेकिन याद रहे ये तो डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको मिलेगी टेलीग्राम में फाइनल लाइनअप के बाद। तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक अटैच किया हुआ है, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाके आप सर्च भी कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हैं यहाँ से at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और टीम वगैरह आपको वहीं पर मिल जाएगी। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को आप लाइक और शेयर कर सकते हो। बाकी यूट्यूब चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ से फाइनल आगे आने वाली और अच्छे मैचेस की वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिलने वाले हैं। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नए सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।